योग का अर्थ है इस बात को समझना और अपने सिस्टम को ब्रह्मांडिय जामिती की सीध में लाना योग की पद्धिती में हम शरीर को 114 चक्रों के रूप में देखते हैं 72,000 नाडियां 114 जगाहों पर मिलती हैं जिने चक्र कहते हैं इन में से दो आपके शरीर से बाहर हैं 112 शरीर के अंदर हैं इन 112 में से चार ऐसे हैं जिनके बारे में आपको कुछ नहीं करना होता है ये उस तरह कें अगर बाकी चीज़ें ठीक काम करती हैं तो वो अपने आप विक्सित हो जाएंगे तो सिर्फ 108 ही हैं जिनके साथ आप काम कर सकते हैं इसलिए 108 महत्वपून है लोग 108 मनकों की माला पहनते हैं, 108 बार मंत्रों का उचारन करते हैं क्योंकि इन 108 चक्रों पर ही आप काम कर सकते हैं 108 की संख्या महत्वपून है और आप हमारे देश में देखेंगे कि हर चीज 108 है क्योंकि सूर्य का व्यास और धर्ती और सूर्य के बीच की दूरी 108 गुना है और इस शरीर में 108 चक्र हैं जिन पर आप काम कर सकते हैं मैं ऐसी कई गंड़नाएं बता सकता हूँ जो आपके इनसानी सिस्टम से मेल खाएंगी हम इन चीजों के प्रती जागरूक रहे हैं और यही वज़ा है कि हमने 84 बुनियादी आसन बनाए हैं इन 84 आसनों में से अगर आप 21 को भी ठीक से करते हैं और उन में से बस एक परमहरत हासल कर लेते हैं तो आपका सिस्टम ब्रहमांडी सिस्टम की सीध में आ जाएगा एक बार यह सीध में आ गया तो ब्रहमांड के बारे में हर जरूरी जानकारी यहीं पर मौजूद होगी